एक लड़की का murder हुआ तभी हमारी main character ने उस लड़की को एक बार में देखा था उसके बाद उसकी life में एक डिरिक्टिव आता है जो बहुत mysterious था Hello friends, आज मैं आपको in the cut ये Hollywood mystery movie explain करने वाला हूँ इस movie की खास बात ये है कि हर character पर आप शक करते हो तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखेगा अब बिना किस दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका मैं Franny ये हमसे introduce होती है Franny अपनी sister के साथ बात कर रही थी अपनी sister कराम है Pauline Franny एक teacher है, एक बार मैं अपने student से हो मिलने वाली थी पॉलिन को लगता है कि Franny का student उसे like करता है Franny ने उसे का मेरा हर student मेरे साथ flirt करता है ये कोई अलग बात नहीं इसके बाद Franny और उसका student Cornelius ये कुछ subject पर बात कर रहे थे थोड़ी दर में Franny नीचे toilet के लिए जाती है तब ही वहाँ पर एक आदमी और एक लड़ की intimate हो रहे थे उसे बहुत ही intriguing लगा तो ये देखने लग जाती है Franny ने उस आदमी के हतों पर एक tattoo notice किया उसे बहुत वक्त लगा था तो उसका student यहाँ से चला गया इस बार का बिल Franny को ही pay करना पड़ता है अगली दिन वो student Franny की class में नहीं था class खतम होने के बाद वो से उसके बार के पैसे दे देता है Franny कहती है classes में आया करो ये बहुत ही important है Cornelius actual में Franny को like करता है पर Franny अपने student के साथ कोई भी relationship नहीं रखना चाहती इसके बाद जब वो घर पर आई तो एक directive उसका wait कर रहा था ये हमारा और एक main character है उसका नाम है Maloy अभी-अभी Franny के apartment के सामने के garden में एक lady की dead body मिली थी उसी एक investigation करने के लिए मॉलाय उसके घर पर आया हुआ था उसे बुशता है ये जिस रात murder हुआ ये तुमने कुछ सुना था तुमें कुछ भी पता हो तो सब कुछ पता दे न छोटी-छोटी details Franny कहती है कि generally मैं अपनी window open करकर सोती हूँ पर उसे कुछ भी सुना ही नहीं दिया यही पर ये दोनों जब बात कर रहे थे तभी Franny का ex-boyfriend उसे उसके apartment के बाहर मिलने के लिए आया बाहर से ही उसे एक message भी देता है Franny ने इस बात को ignore कर दिया मॉलाय Franny के घर में बहुत सारी चीज़ों को notice कर रहा था यह जैसे कि वो artistic टाइप है बहुत सारी चीज़े लिखती रहती है Franny की sister की photo भी उसने देखी इस सब investigation के बाद मॉलाय अपना number दे कर वहाँ से चला जाता है Franny ने मॉलाय के बारे में एक चीज़ notice की थी जो tattoo उस राद बार में intimate होते हुए आदमी के हाथ पर था यही tattoo मॉलाय के हाथ पर भी है उसे लगता है शायद वो वही था राद में उस आदमी को imagine करकर वो अपने आपको please करती है अगले दिन जब Franny अपने काम पर जा रही थी तो मॉलाय और उसका detective friend यह दोनों से रोक लेते है उसे late हो रहा था तो उसे drop करने वाले थे मॉलाय फ्राणी से कहता है जिस राद murder हुआ तुम उस राद उसी बार में थी क्या तुमें कुछ याद है उन्हें credit card bill से यह information मिली हुई थी फ्राणी कहती कि मुझे कुछ भी याद नहीं मॉलाय ने murder के उसे सब कुछ फोटो जगरा दिखा है जो बहुत ही dangerous थे फ्राणी को कुछ भी याद नहीं आता जिसका murder हुआ था उसे अपने life में उसने कभी भी नहीं देखा था जाते वक्त मॉलाय फ्राणी से कहता है मैं तुम्हें figure out नहीं कर पाता क्यों ना हम date पर चले फ्राणी ने भी इसके लिए हा कह दिया वो फिर अपनी sister से मिलने के लिए आई उसकी sister आज बहुत ही जादा disturb हो चुकी थी actual में उसका एक doctor के साथ affair था पर इस doctor की already family थी अब doctor की wife को सब चीजे पता चली तो doctor ballin को ignore करने लग गया ballin ने doctor को contact करने की कुशिश की पर doctor ने listening order लगा दिया उसे मिल नहीं सकती इस break up के बाद वो तूट चुकी थी फ्रैनी उसे सहारा देती है कुछ दिनों पहले फ्रैनी का बड़े था तो ballin ने उसे एक gift दिया एक bracelet है जिस पर अलग-अलग चीजे बनी हुई है यह फ्रैनी को बहुत अच्छा लगता है फ्रैनी ने पॉलिन को mulloy के बारे में बताया तो polly कहती है तुम्हें इस date पर जाना चाहिए फ्रैनी भी फिर mulloy के साथ बार में आके मulloy उसे बुच्था है कि तुम उस रावी तो student के साथ थी क्या तुमारा boyfriend है फ्रैनी कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं का पार्टनर बहुत ही अजीब लगा था उसके पास रियल गन नहीं तो वाटर गन लेकर फिड़ता है मलोय ने कहा मेरे पार्टनर की वाइफ और उसमें जगडा हुआ था वो कभी भी उससे मारता नहीं पर उसकी वाइफ ने उसके ट्रॉपेस को तोड़ दिया था इनकी बा पाते फ्रैनी को अच्छी नहीं लगी वो यहांसे जाने लग गे एली से गुजरते वक्त अजानक उस पर किसे ने हमला कर दिया फ्रैनी जल्दी से जान बजा कर भागी और वो स्टीट पर पहुँझ गे यहाँ अपर एक टैक्सी की टकराने की वज़े से उसे थोड़ी सी आदमी मर्डरर था मॉलाय उसे कहता है कि वो मर्डरर हो नहीं सकता क्योंकि मर्डरर बहुत ही अजीब तरीके से मर्डर करता है इसके डिटेल्स में वो नहीं जाना चाहता क्योंकि यह बहुत ही घटिया होती है मॉलाय ने फ्रैनी से कहा कि मुझे बता कि उसने तुमें किस तरीके से पकड़ा हुआ था ये दोनों एक्ट करते हैं तब ही मलाय उसे टच करने लग गया फ्रैनी और वो फिर इंटिमेट हो जाते हैं फ्रैनी मलाय से बहुत ही सप्राइस थी क्योंकि वो अलग-अलग चीज़े ट्राइ कर रहा था उसे बुछती है तुम इतने एक्सपरियंस कैसे हो मलाय ने कहा कि जब मैं टीनेजर था तो पीजा डीलोरी का काम क्या करता था एक दिन एक ओलडर लेडी मेरे साथ इंटिमेट हुई थी उसने मुझे इस सब चीज़े सिखाई थी फिर से इंटिमेट होने के बाद फ्रैनी ने अपना ब्रेसलेट नोटिस किया तो उससे एक चीज़ कायब थी शायद स्टीट में फाइट करते होगे गिर गई होगी फ्रैनी ने मुझे से उस मुर्डर की रात के बार में बात की वो कहता है उस रात तुम बार की नीचे उस लड़की के साथ इंटिमेट हो रहे थे मॉला इसके बार में कुछ भी नहीं जानता फ्रैनी कहते है उस लड़की के ब्ल्यू फिंगर नेल्स थे मोलाई इंट्रेस्टेड हो गया क्योंकि उसी लड़की का उस रात मर्डर हुआ था उसने फ्रैनी से कहा कि तुम्हें पुली स्टेशन चलना चाहिए तुन्हें विक्टीम को एक आदमी के साथ देखा था शायद वही आदमी मर्डरर हो सकता है नेक्सीन में हम देखते हैं कि फ्रैनी अपनी सिस्टर पॉलीन के साथ हैंग आउट कर रही थी फ्रैनी को लगता है कि मोलाई उससे जोट कह रहा था उस रात उस बार में वही उस लड़की के साथ इंटिमेट हुआ था यही बात करते करते फ्रैनी का एक्स बॉइफ्रेंट कैफे के सामने उसका वेट कर रहा था फ्रैनी के जाने के बाद वो बेजारा बहुत ही अकिला पर चुका है उसे कॉल करने की कोशिश करता है मनाने की कोशिश करता है पर बहुत ही लेट हो चुका था फ्रैनी अब उसे प्यार नहीं करती है वो अपना डॉक फ्रैनी को देना चाहता था वो एक्च्वल में डॉक्टर है तो आठा-ठा गंटे उसे होस्पिटल में रहना बढ़ता है फ्रैनी भी इसके लिए मान जाती है हम मुवी में फ्रैनी को जिस तरीकी से देखते है उसे हमें पता चलता है यह फ्रैनी की मेमरी उतनी अच्छी नहीं वो हमेशा थोड़ी से डिलूजनल स्टेट में रहती है नेकसिन में फ्रैनी का क्लास जब खतम हुआ तो कॉर्नेलेस उसे देख रहा था उसकी वुन को उसने नोटिस किया उसके लिए वरी करता है तब यह हम देखते हैं यह मुला कॉर्नेलेस को ढून रहा था मर्डर के रात कॉर्नेलेस भी उसी बार में था तो उसे भी वो क्वेशन करता है फ्रैनी पर कल राज इसने अटेक किया था उसके बास फ्रैनी का वॉलेट है उसके घर पर आ सकता है तो इसी वज़े से वो पाच्छे दिन अपनी सिस्टर के साथ आकर रहती है उसकी सिस्टर और वो अपने फादर के बारे में बात कर रहे थे फ्रैनी गहती है क्या दो में याद है या हमारे फादर मेरी मदर से किस तरीगे से मिले थे फादर किसी और के साथ एंगेज थे और पाक में आये हुए थे वही पर उन्होंने मेरी मदर को देखा वो उससे उनकी नजरे हटा नहीं पाए जिससे वो एंगेज थे उसने भी ये नोटिस किया उनकी engagement उसी दिन तूट गई थी तोरण बात फादर ने एक दो घंटे में ही मेरी मदर को प्रोपोस कर दिया इनकी बातों से मैं पता चलता है कि फ्रैनी के फादर ने चार पाश शादिया की थी फ्रैनी वंडर कर दिया कि एक हस्बन को पाना कितना difficult होता है थोड़ी दिर में मॉलाय ने फ्रैनी को कॉल किया और एक मर्डर हो चुका था उसे स्टेशन पर आकर कुछ क्वेस्चन पूछना चाता था मॉलाय के पार्टनर ने फिर फ्रैनी को अलग-अलग गुंडों की फोटोस दिखाए फ्रैनी कहती कि उस रात अंधिरा था उस आदमी को देख नहीं पाई थी बात करते कर दे मॉलाय का पार्टनर उसे डेट पर ले कर जाना चाता था तब ही मॉलाय यहाँ पर पहुँच गया और फ्रैनी को ले कर जाता है मॉलाय को फ्रैनी बहुत ही अच्छी लगी थी उससे बुच्छता है कि प्रपोस करने से पहले कितना टाइम वेट करना चाहिए फ्रैनी कहती है मेरी मदर और फादर सिर्फ एक गंटे में एंगेज हो गई थे मॉलाय फिर उसे जंगल में एक नदी के पास लेकर गया यह जगा देखकर फ्रैनी को लगता है यह मर्डर करने के बाद बॉडी चुपाने के लिए परफेक्ट है तब ही मॉलाय ने गंट निकाली और पानी में उचूट करता है उसे जो भी फ्रस्टेशन हो यह पानी में शूट करकर यह निकाल देता है फ्रैनी गंट से डर रही थी पर मॉलाय ने उसे गंट चला नहीं सिखाई वो भी प्रैक्टिस के बाद एम करना सीख कई थी यह दोनों फिर यही पर कीश करने लगते है यह इंटिमेट होने वाले थे पर मॉलाय रूप कया वो कहता है दिन रात मेरे माइंड में उसी मर्डर के खैल चल रहे है वो इसे अपने माइंड से निकाल नहीं पाता इसके बाद फेरे दोनों एक कैफे में आए अपने बच्चों के पास उसे कुछ दिनों के लिए जाना था फ्राणी को लगता है कि उससे पीछा छोड़वाने की कोशिश कर रहा है मॉलाय उसे समझाता है कि मेरे और मेरे वाइफ में कुछ भी नहीं है जब मेरा और उसका डिवास हुआ तो यह बरबात हो गया था उसके बाद बड़ी मुश्किल से मैंने अपने आपको खड़ा किया है इन सब बाद से फ्राणी डिस्टब हुए और वैसे ही घर पर आई घर पर उसका एईस बॉइफरेंड उसका वेट कर रहा था उसके बास अवे भी उसके घर के चावी थी वो फ्रैनी से कहता है कि शायद तुमारे स्टूरेंट ने मर्डर किया था पुलिस ने नोटिस किया कि उसने अपना प्रोजेक्ट बलर से कम्प्रीट किया था फ्रैनी उससे कुछ भी बात नहीं करना चाहती है तो यहाँ से चली जाती है वो डारेक्ट ले अपनी सिस्टर के पास आई घर पर उसे कोई भी दिख नहीं रहा था जब वो बात रोम गए तो उसे डारेक्ट ले उसकी डेट बॉड़ी मिली पुलिस को कॉल किया जाता है मुलाय वहाँ पर पहुचा उसे साहरा देता है फ्रैनी उससे यहती है कि जब मैं छोटी थी तो एक दिन मैरे फाइदर मुझे सिटी में छोड़ कर चले गए थे बाज दिनों तो मुझे कोई भी ढूण नहीं पाया था यह सब बात जब मैंने फ्रैनी से कही तो उसने मुझे से कहा था मुझे इस उपोचुनेटी का फाइदा उठाना चाहिए था जब भी फ्रैनी के ज़िए हार सिचुएशन में होती थी तो पॉलीन उसे हेल्प करती थी यह दोनों एक दुसरे के लिए बहुत ही इंपोर्टन थी फ्रैनी ने पूचा उसका मर्डर कैसे हुआ था उसे जानना था मुलॉय कहता है कि मर्डर ने उसे एक रिंग पहनने के लिए थी उसके बाद उसने उसका सर काट दिया फ्रैनी बहुत रोई उसे फिर मुलॉय घरव लेकर आया अगली दिन Franny को मिलने के लिए फिर से उसका स्टोरंट आया हुआ था Franny रिस्टप थी तो उसने बहुत सारे ड्रिंक कर लिया था तभी उसका स्टोरंट उसके साथ इंटिमेट होने लगता है Franny उसे मना कर दिया पर उसे फोर्स करने लगता था तो ये मुलाय का पार्टनर किड़के से उसे आवाज देता है ये स्टूडेंट फिर गुसे में वहाँ से चला गया थोड़े दिनों के लिए मुलाय अपने फैमिली के साथ गया था तो इसी वज़े से उसने अपने बार्टनर को फ्रैनी पर नज़र लगने के लिए कही कुछ दिन गुज़र जाते हैं और उव्वेसे फ्रैनी के पास वापस आया फ्रैनी उस वर बहुत ही गुस्सा थी है उसे बहुत मारती है फ्रवैनी के हालत भहत ही खराब थी मौलाय उसे उठाता है, उसे बात विग्रा देता है फ्रैनी उसे कहती है, यह तुमसे कुछ भी एक्षपेट करना क्या कलित है उसे अभी भी लगता है, मौलाय एक लाइर है इस बात से मौलाय को गुस्सा आ गया वो कहता है कि इतना सब कुछ करने के बाद भी तुम मुझे पर ट्रस नहीं कर सकती है तो उसमें कुछ भी पॉइंट नहीं है वो गुस्सा करकर यहां से जा रहा था पर फ्रैनी ने उसे रोक लिया वो रेडी हुए और उसके साथ कही बाहर जाना चाती थी पर उसे पहले मुलाय के हैंड कप उसने ले लिये एक पोल से उसे बान देती है वैसी उसके साथ वो इंटिमेट होके मुलाय कहता है कि मुझे जल्दी से यहां से बाहर निकाल लो उसे ज़रा अनकमफरटेबल लग रहा था अब फ्रैनी जब मुलाय के पोकेट में चावी ढून रही थी तभी उसे अपने ब्रेसलेट का एक हिस्सा उसके पोकेट में मिला यह उसके ब्रेसलेट का हिस्सा उस तरह स्टीट में फाइट करते हैं गिर गया था उसे लगता है कि उसे जो मारने की कोशिश कर रहा था ये मुलॉय ही था मुलॉय ने उसे समझाने की कोशिश की कि ऐसा कुछ भी नहीं है उफेश से उसी साइट पर गया था उसे ये चीज मिल गई थी फ्रैनी सारे डॉट्स कलेक करने लग जाती है उसने नोटिस किया था कि बॉलेन की घर की चावी मुलॉय के पास थी पर वो डिरेक्ट्व है मुलॉय के हाथ बंदे हुए थे वैसे उसे छोड़ कर वो बहार निकल जाती है बहार आने के बाद मुलॉय के पार्टनर से उमिली उसे सब कुछ बात बता देती है पार्टनर कहता है कि मेरे साथ चलो Molloy ने भी इनसारी बातों के बार में सोचा उसने और उसके पार्टनर ने एक ही टैटू बनवाय हुआ था इसका मदलब है उसका पार्टनर सीरियल गिलर है Franny को Molloy का पार्टनर एक रिमोट से लाइट हाउस पर ले कर आया पार्टनर फ्रैनी से गयता है कि मलाई एक अच्छा ओफिसर है वो ऐसा कुछ भी कर नहीं सकता फ्रैनी ने मलाई के पार्टनर के हाथ पर टैटू नोटिस किया वो समझ गई थी कि यही एक्चुल सिरियल किलर है वो डर कर रोने लग गई थी पार्टनर उसे हग कर लेता है वो गहता ही कि डरों मन वो हमेशा किसी को भी मारने से पहले उसे रिंग देता है उसी तरीके से फ्रैनी को भी उसने रिंग दी फ्रैनी को अचानक से याद आ है कि उसके पास जो मलाक और जैकेट है उसमें उसकी गन है वो गं लेकर इस किलर को मारने की कुशिश करती है पर इन दोनों में बहुत fight हुए Finally उसने उसे मार डाला Molloy ने घर पर कफ से निकलने की बहुत कोशिश की थी पर वो निकल नहीं पाया था Fanny घर पर आई और उसे गले लगा लेती है वो अब उस पर पूरी तरीखी से trust करती है यही पर यह movie end होगी अगर आपको explanation अच्छा लगा तो please इसे like कर दीजेगा वे बहुत सारे movies लेकर आते रहते हो तो please इस channel को subscribe कर दीजे और बिल notification icon दाने मत भुलिएगा हम वीर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तके लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये